गुड मॉर्निंग बच्चे, आज हम आप लोग को क्लास सेवन का संस्कृत व्याकरण पढ़ाने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है संख्या। अब संख्या संस्कृत में एक से लेकर एक सौ तक हम कैसे जानेंगे संस्कृत में क्या है। पहले हम एक से चार तक तीनों लिंग में लिखेंगे। जैसे एक का पुल्लिंग में होता है एक, स्त्रीलिंग में एका और नपुंसक लिंग में एकम। देख रहे हैं आप, एक लाइन लकीर खींचा हुआ है, विभक्ति लिखा हुआ है और उसी में लिखा हुआ है एक वचन, द्विवचन, बहुवचन और पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसक लिंग। तो प्रथमा विभक्ति में देखेंगे पहले एक का पुल्लिंग में एक, स्त्रीलिंग में एका और नपुंसक लिंग में एकम। वैसे ही दो का पुल्लिंग में द्वौ, स्त्रीलिंग में द्वे और नपुंसक लिंग में भी द्वे होते हैं। तीन का नपुं पुल्लिंग में त्रयः, स्त्रीलिंग में तिस्त्रः और नपुंसक लिंग में त्रीणि। चार का पुल्लिंग में चत्वारः, स्त्रीलिंग में चतस्रः और नपुंसक लिंग में चत्वारि होता है। तो पहले हम एक से चार तक को अच्छी तरह से कंठस्थ कर लेंगे, फिर इसके बाद चार के बाद पाँच से लेकर के एक सौ तक संख्या देखेंगे। और ये जो विभक्ति लिखा हुआ है इसको भी देख लेंगे। तो देखिए इस विभक्ति में प्रथमा में एक का एक है, द्वितीया में एकम, एकेन, एकस्मै, एकस्मात्, एकस्य, एकस्मिन्, ये सातों विभक्ति का है। वैसे ही स्त्रीलिंग में है, प्रथमा में है एका, एकम, एकया, एकस्मै, एकस्याः, षष्ठी में भी एकस्याः और सप्तमी में एकस्याम। नपुंसकलिंग में एकम, एकम, एकेन, एकस्मै, एकस्मात्, एकस्य, एकस्मिन्। दो का फिर पुल्लिंग में द्वौ, द्वौ, द्वाभ्याम, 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 ये तीनों लिंग में है, ये तीनों विभक्ति में, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी और पंचमी में तीनों में द्वाभ्याम है। षष्ठी में द्वयो, सप्तमी में द्वयो, ऐसे ही करके जितने लिखे हुए हैं चार तक का सातों विभक्ति में इसको कंठस्थ कर लेंगे। फिर पांच का देखिए एक बार हम आप लोग को पढ़ा रहे हैं। पांच का संस्कृत में पंच, छः का षट, सात का सप्त, आठ का अष्ट, नौ का नव, दस का दस, एक ग्यारह का एकादश, बारह का द्वादश, तेरह का त्रयोदश, चौदह का चतुर्दश, पंद्रह का पंचदश, सोलह का षोडश, सत्रह का सप्तदश, अठारह का अष्टादश, उन्नीस का नवदश या एकोनविंशति, बीस का विंशति, इक्कीस का एक विंशति, बाईस का द्वाविंशति, तेईस का त्रयोविंशति, चौबीस का चतुर्विंशति, पच्चीस का पंचविंशति, छब्बीस का षड्विंशति, सत्ताईस का सप्तविंशति, अट्ठाईस का अष्टाविंशति, उनतीस का नवविंशति या एकोनत्रिंशत्, तीस का त्रिंशत्, इकतीस का एक त्रिंशत्, बत्तीस का द्वात्रिंशत् या द्वित्रिंशत्, तैंतीस का त्रयस्त्रिंशत्, चौंतीस का चतुस्त्रिंशत्, पैंतीस का पंचत्रिंशत्, छत्तीस का षड्त्रिंशत्। ध्यान देंगे बच्चे, पढ़ने में वैसे दिक्कत हो जाएगी। सैंतीस का सप्त सप्तत्रिंशत्, अड़तीस का अष्टात्रिंशत्, उनचालीस का अर्थात थर्टी नाइन का त्रयस्त्रिंशत् या एकोनचत्वारिंशत्, चालीस का चत्वारिंशत्, इकतालीस का एक चत्वारिंशत्, बयालीस का द्वा द्विचत्वारिंशत्, तैंतालीस का त्रिचत्वारिंशत्, चौवालीस का चतुर्चत्वारिंशत्, पैंतालीस का पंचचत्वारिंशत्, छियालीस का षड्चत्वारिंशत्, सैंतालीस का सप्तचत्वारिंशत्, अड़तालीस का अष्टाचत्वारिंशत्, उनचास का नवचत्वारिंशत् या एकोनपंचाशत्, फिर पचास का पंचाशत्, इक्यावन का एक पंचाशत, बावन का द्विपंचाशत, तिरपन का त्रिपंचाशत। देखते रहिए, हम पढ़ रहे हैं, संख्या देखते रहिए ध्यान से। त्रिपंचाशत, चतुःपंचाशत, पंचपंचाशत, षड्पंचाशत, सप्तपंचाशत, अष्टापंचाशत, अष्टपंचाशत, नवपंचाशत या एकोनषष्टि। सिक्सटी का षष्ठी, सिक्सटी वन का एक षष्ठी, आगे द्विषष्टि, त्रिषष्टि, चतुष्षष्टि, पंचषष्टि, षड्षष्टि, सप्तषष्टि, अष्टषष्टि, नवषष्टि या एकोनसप्तति। सत्तर का सप्तति, इकहत्तर का एक सप्तति, बहत्तर का द्विसप्तति, तिहत्तर का त्रिसप्तति, त्रि या त्रयः सप्तति, फिर आगे चतुःसप्तति, पंचसप्तति, षड्सप्तति, सप्त सप्त सप्तति, अष्टसप्तति, नवसप्तति या एकोनशीति अर्थात सेवेंटी नाइन। एट्टी का अशीति, आगे एकाशीति अर्थात एट्टी वन, द्वयशीति, त्रयस त्रयशीति, चतुर्शीति, पंचशीति, षड्शीति, सप्तशीति, अष्टाशीति, नवशीति, एकोननवति, नवति, एक नवति, द्विनवतिः, त्रिनवतिः, चतुर्नवतिः, पंचनवतिः, षण्णवतिः, सप्तनवतिः, अष्टनवतिः, नवनवतिः या एकोनशतम। फिर सौ का शतम, एक हजार का सहस्रम होता है, दस हजार का अयुतम होता है और लाख का लक्षम होता है। जैसे एक लाख लिखेंगे उसका लक्षम होता है। अब आप लोग का काम है बच्चे, ये जितने एक से लेकर के एक सौ तक है उसको कंठस्थ कर लेंगे। फिर इसके बाद विभक्ति में जो बटा हुआ है उसको भी कंठस्थ कर लेंगे अच्छा से, ताकि हमको प्रश्न बनाने में, प्रश्न उत्तर बनाने में दिक्कत कोई भी नहीं हो। संख्या चैप्टर का बहुत पूर्ण ही अंग है। जैसे कोई निबंध लिखेंगे तो वहाँ पर भी संख्या का काम आ जाएगा। जैसे लिखेंगे जो हमारे विद्यालय में पाँच सौ छात्र हैं। अब कैसे जानेंगे जो पाँच सौ का क्या होता है? तो पाँच का पहले जानते हैं हम, पाँच होता है, और पाँच सौ, सौ का बताए थे इससे पहले, सौ का शतम होता है। लिखेंगे अस्माकं विद्यालये पंचशतम छात्रा सन्ति, अस्माकं विद्यालये पंचशतम छात्रा सन्ति। अब जैसे कोई देख दे देगा आपको, कहेगा जो एक लाख का संस्कृत क्या होगा बताओ, तो लाख का जानते हैं लक्षम होता है, तो वहाँ पर लिख देंगे लक्षम या एक लक्षम, द्विलक्षम, त्रिलक्षम, ऐसे करके हम उसको बताएंगे। इतना ही आज है। होमवर्क में इसको अच्छा से देख लेना है। कहीं कोई भी दिक्कत होगी अगले वीडियो में फिर आपको हम इस चैप्टर को दोहरा देंगे, ठीक है।